Hello and welcome friends, open office Calc सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है Open Office Calc की। यहां पर ये डेटा देख सकते हैं, यहाँ पे नेम ऑफ स्टूडेंट है, फिर सब्जेक्ट वन टू थ्री फोर फाइव, ये लाइन वाइज सब्जेक्ट के नाम लिखे गए हैं। अब इसमें आप हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस इस तरह से करके फिल कर सकते हैं। और यहाँ पर हमें टोटल करना और एवरेज करना, ये तो बड़ा आसान है, ये तो आप कर ही कर ही सकते हैं, ये तो बहुत ईजी है। सबसे पहले हम इसमें बॉर्डर बना लेते हैं, फिर आपको बताता हूं आज का टॉपिक है क्या एक्चुअल में। तो यहां से आप चले जाइए, ये जो दिख रहा है बॉर्डर्स, यहां पर ऑल बॉर्डर पे क्लिक कर दीजिए, बॉर्डर लग जाएगा। अब ये बॉर्डर तो लग गया, यहां पर मैं क्या करता हूं, नेम ऑफ स्टूडेंट इसको कॉपी कर लेता हूं। ये मैंने कर लिया कॉपी, ठीक है। कॉपी आप राइट क्लिक करके भी कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो ये कॉपी कर लिया और यहां पे इसको पेस्ट कर देते हैं, तो ये आ गया यहां पर नेम ऑफ स्टूडेंट, ठीक है, आप सभी को दिख रहा है। अब यहां से इसकी विड्थ थोड़ी सी मैं बढ़ा लेता हूं और यहां पर मैं कर देता हूं टोटल, यानी टोटल को कर लेता हूं कॉपी और फिर यहां पर कर देता हूं टोटल को पेस्ट। कंट्रोल C से ही यहां पे कॉपी होता है, ये शॉर्टकट की सेम है, ध्यान रखिएगा। अब यहां पर हम बात करेंगे टोटल की, तो टोटल करने के लिए इज इक्वल टू का निशान लगाएंगे, सम कर लेते हैं और सम करने से हमारा टोटल हो जाएगा। और यहां से सेलेक्ट करके और फिर हमें कहां तक जाना है, सब्जेक्ट फाइव तक चले जाना है इस तरीके से, ठीक है। ब्रैकेट को क्लोज करना है, एंटर प्रेस करना है, ध्यान रखिएगा हम अभी बात कर रहे हैं Open Office Calc की, ठीक है। एवरेज को कैलकुलेट करना है, आर ए जी ई, ये लिख दिया एवरेज, ब्रैकेट को ओपन कीजिए और अब यहां से सेलेक्ट करते हुए आ जाइए सब्जेक्ट फाइव तक। ओके, आई होप की बात समझ में आ रही होगी। ब्रैकेट को क्लोज कीजिए, एंटर प्रेस कीजिए, ये आ गया एवरेज आपका। एवरेज आने के बाद यहां से आप ड्रैग कर सकते हैं या डबल क्लिक कर देंगे तो सबका आ जाएगा। अब यहां पे देख सकते हैं एक रो और एक कॉलम हमारे पास है, ठीक है। अब रो कौन सा है, ये नेम ऑफ स्टूडेंट रो है और बाकी ये कॉलम है, ठीक है। तो यहां पर हमें नेम ऑफ स्टूडेंट देना है, ठीक है। और जैसे ही हम नेम ऑफ स्टूडेंट देंगे यहाँ पे, लाइक यहाँ पर मान लीजिए मैंने लिख दिया राम, आर ए एम राम लिख दिया, और राम का हमको क्या पता करना है, टोटल पता करना है, ठीक है। तो यहां पर टोटल पता करने के लिए ये छोटा सा डेटा है, अगर बड़ा डेटा हो तो टॉपिक है वो ये है कि हमें यहां पर एब्सोल्यूट सेल एड्रेस का यूज सीखना है। एब्सोल्यूट सेल एड्रेस का यूज होता कहां है, मेरे से सवाल पूछा गया है कि सर रिलेटिव तो समझ में आता है, जैसे कि अगर ये सब्जेक्ट वन की बात करें तो ये लिखा हुआ है बी थ्री में, ये देखिए थ्री हाईलाइट है और ये बी हाईलाइट है, इट मींस कि ये बी थ्री है, दोनों को मिलाकर के क्या बनेगा, बी थ्री बनेगा। तो ये बी थ्री में लिखा हुआ है, तो ये B three is a relative cell address, ये तो समझ में आता है, या तो रो या तो कॉलम फिक्स हो जाता है तो मिक्स्ड सेल एड्रेस बन जाता है। ये भी बार बार मैं बताता हूं। एब्सोल्यूट सेल एड्रेस कहां यूज होता है ये समझ में नहीं आता है। तो चलिए एब्सोल्यूट सेल एड्रेस की बात करते हैं। यहाँ पे इज इक्वल टू का निशान लगाते हैं और लगा लेते हैं मैच का फॉर्मूला। मैच का फॉर्मूला आप पहले भी लगा चुके हैं, रो या कॉलम पता करने के लिए हम मैच का फॉर्मूला यूज करते हैं, ठीक है। अब ये जो राम लिखा हुआ है इसका हमें क्या पता करना है, कॉलम नंबर पता करना है, रो नंबर पता करना है, ठीक है। अब क्या करना है, ये कि ये Open Office Calc है तो यहाँ पर आपको सेमीकोलन लगाना होगा और सेमीकोलन लगाने के बाद ये जो हिस्सा है इसको सेलेक्ट कर लीजिए इस तरीके से। ये सेलेक्ट कर लिया हमने और सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है, एक एक को फिक्स करते चलना, यानी कॉलम के पहले डॉलर और फिर रो के भी पहले डॉलर हमें लगाना होगा, तभी ये फिक्स होगा। यानी बना दिया हमने एब्सोल्यूट सेल एड्रेस। अब यहाँ पे जीरो एग्जैक्ट मैच के लिए देते हैं और अब यहाँ पर एंटर प्रेस करते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि आपको सेमीकोलन लगाना है कॉमा के बजाय, और ब्रैकेट को क्लोज करके जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे टू आ रहा है, यानी कि राम का जो रो नंबर है वो टू है। देख सकते हैं ये वन है और ये टू है, यानी डेटा हमारा यहीं से शुरू हुआ है और यहाँ पर खत्म हो रहा है, यानी राम का ही हमें पता करना था। अगर हम नाम यहाँ चेंज करते हैं, लाइक देखिए यहाँ पर मैं अगर चेंज कर देता हूं या यहाँ से कॉपी कर देता हूं, लाइक इसको मैं कॉपी करता हूं कंट्रोल सी प्रेस करके और यहाँ वो नाम रख देता हूं जो कि हमें देना है। तो ये देखिए रजनीश का कॉलम नंबर रो नंबर नाइन है। देखिए काउंट करिए one two three four five six seven eight nine. ये बात तो मैं पहले भी बता चुका हूं, लेकिन आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एब्सोल्यूट सेल एड्रेस काम कर रहा है, ठीक है। आई होप की बात समझ में आ रही होगी आप।